नमस्कार आप देखरें सवाल भारत कवर में हूँ आपके साथ शीतल राजपूत देश की सबसे पुरानी पार्टी कॉंग्रिस अपने 134 साल के दिहास में ना सिर्फ सियासी तौर पर बलकि भावनात्मक तौर पर भी सबसे मुश्किल दौर से गुजर रही है लगातार दो लोग सभाचनाव में करारी हार और रज्यों की सत्ता से लगातार बाहर होती कॉंग्रिस के होसले इसकदर पस्त हैं कि राहुल के नित्रत्व के लिए तयार नहीं और पार्टी गांधी नहरू परिवार के बाहर के अध्यक्ष पर सोचने को तयार नहीं ऐसे में सवाल यही कि कौन संभालेगा कॉंग्रिस को हाला कि इस बीच जिस नाम पर सबसे ज़्यादा चर्चा है वो है कॉंग्रिस की मौझूदा महासचिफ प्रियांका गांधी वाज्रा चुनावी हार के बावजूद भी प्रियांका की सक्रियता ने न सिर्फ पार्टी की उमीदे एक बार फिर जिन्दा हो गई लहाजा पार्टी के अंदर से आवाज तेज हो गई है कि अपकी बार प्रियंक को मिले कमान दरसल राउल के स्तीफे के बाद पार्टी में बनी स्तिथी को लेकर सीनर नेता काफी नाराज है शशी धरूर कहते हैं कि नित्रत्व को लेकर क्लारिटी जो नहीं है उसकी कमी पार्टी को नुकसान पहुचा रही है कॉंग्रस में सुधार की जरूरत है अगर गांधी परिवार से अध्यक्षपत के लिए कोई दावेदारी करता है तो यह अच्छी बात है और अगर कोई दावेदारी नहीं करता है तो जल से जल चु कि यह दो महिने से हमारे पार्टी एक वैक्यूम पे चल रहा है वैक्यूम का मतलब यह है कि कुछ तह भी नहीं हुआ है कोई निश्चे नहीं हुआ और इसके वजए से गोवा में हमारे विपक्ष के लिए तक खुच चले गए करनाथक में जो कुछ वाप लोग देखे हैं औ हमारे तरफ से जवाब देना एक्शन लेना मतलब मजबूत रहना कोई अध्यक्ष नहीं रहा तो हम चाहते हैं कि तुरंट किसी को भी आप अपॉइंट कीजिए इंटरिम अध्यक्ष अभी के लिए शायद यह तकाल रहे कि दो तीन मेहने की डूरेशन में ही वो काम करें इसी समय आप एक चुनाव के प्रोसेस चलाएए और इस चुनाव में ऐसा होना चाहिए कि कोई भी अपना नाम दे सकें और पार्टी टे करें पार्टी का मतलब है कि हमारे एसी से में सिफ हजार लोग हैं प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के डेलिगेस को गिनके मतलब पी सी स जैसे कि सुनिया गांधी जी जीते हम पसाथ साब को हरा के अध्यक्ष बनी तो उस वक्त जितनी मतलब शक्ति उनके हाथ में उस किसम के शक्ति भी कोई नाया अध्यक्ष मिलना चाहिए ने नाम की बात नहीं मैं प्रोसेस के बारे में बोल रहा हूं नाम कोई भी आने दो अगर गांधी परिबार आने के लिए तयार है तो सब कार्य करता बहुत खुश होंगे सब तो चुनाव आसान से जीते हैं लेकिन बात यह है कि वो लोग कह दे हैं कि वो इसमें भाग नहीं लेना चाहते हैं कि वो कहते हैं कि कि किसी और का मौका आ गया है कि मुझे तो भू हिंजाब के मोके मंत्री क्याप्टिन अमरेंदर ने भी एक बार प्रियांका के नाम की पैरवी किया है उन्होंने मांग की कि कॉंग्रस का क्याप्टिन यांग होना चाहिए इसके साथ हूं कि बिलकुल मैंने पहरे बात की थी इसकी एक इसकतर परसेंट हिंदोस्तान आज पहन्ती साल से कम है यंग इंडिया है और यंग इंडिया विल रिस्पॉन्ट तो यंग लीडर तभी मैंने कहा था कि वी मस्ट वे यंग लीडर इसी बेसेश पर राहुल जी आ याएंगे आफ शोर सारी पर्टी से पोर्ट परेगी इंडियां कजी अगर अगर हमारे प्रेजड़न्ट ऐूटर को अगर हमारे प्रेजिडन्ट आउट्कों परेजोड चाहते हैं बोह हूं Luban कि नेता अपनी राए रख रहे मनीज दिवारी से पालती कि अनदर का अलोग रखती है जो पार्टी के जो अंदरूनी मामले होते हैं उन से संबंदित नहीं है जहां तक पार्टी के अंदरूनी मामलों का संबंद है उसके उपर हर कारेकरता को हर नेता को अधिकार है कि वो अपनी राय रख सकता है तो कैप्टनम रिंदर सिंग जी ने शिरीश हशी थरूर ने अपनी राय व्यक्त की है और ये जो एक इनर डिमॉक्रिसी है अंदरूनी लोगतंत्र है कॉंग्रेस पार्टी में ये उसका जीता जाता उधारने लेकिन लाग तके का सवाल अभी भी बना हुआ है कि आखिर ग्रान ओल पार्टी कॉंग्रेस को कौन संभालेगा अलाकि प्रियंका इस पर चुप है साधी गांधी परिवार की चुपी भी बनी हुई है और यही कॉंग्रेस के निताओं को बेचैन कर रहे है अलाकि कॉंग्रेस के इतिहास को देखे तो आजादी के बाद बहुत कम ऐसे मौके रहे जब पार्टी की कमान गेर गांधी नहरू नेता के हाथों में गई ऐसा करीब साथ लोग सभा चुनावों में हुआ और उसमें भी जीद सिर्फ चार में मिली लहाजा इस मुश्किल वक्त में कॉंग्रेस ने अपनी उमीदों का पूरा भार गांधी परिवार पर डाल दिया है और खासकर प्रियंका गांधी पर उन्हें तमाम गुन उन्हें दिखाई दे रहे हैं जो कॉंग्रेस की नईया को पार लगा सकते हैं ऐसे में सवाल भारत का में हमारा आज का पहला सवाल कॉंग्रेस की कमान क्या प्रियंका के हाथ कॉंग्रेस की कमान प्रियांका के हाथ एक तरफ कॉंग्रेस में अटकलों का बाजार गर्म है तो वही कुछ ऐसा ही हाल जमो कश्मीर में भी दिख रहा है जब से केमरी ने कश्मीर में अतिरिक सुरक्षा बलों की तैनाती का एलान किया है वहाँ न सिर्फ सियासत गर्म है बलके कई तरह की आशंकाय अफवाहें अपनी जगे बना रही है दरसल मोधी सरकार के कश्मीर में अतिरिक सुरक्षा बलों की तैनाती के फैसले के बाद राज़क को विशेश अधिकार देने वाले आर्टिकल 35-1 को हटाने की सुखमुगाट तेज हो गई हाला कि सरकार ने इस पर कोई बयान नहीं दिया हाला कि आतंगवाद के खिलाफ ऑपरेशन और कानून विवस्ता में मदद के लिए केंद्रे ग्रहमंसराले की ओर से इन अतिरिक जवानों को भीजने का फैसला लिया गया है बता जा रहा है कि 15 अगस तक्ष्वी नकर में 15 पुलवामा और सुपोर में 10-10 बाकी 10 दिलों में 5-5 कंपनिया तेनात होंगी कुछ जवान कश्मीर भेजे भी जा चुके हैं बस फर क्या था मेबुबा मुफ्ती और अबदुल्ला जैसे घाटी के तमाम नेता सरकार की खलाफत में उतर आए मेबुबा तो बाकाइदा चेताव नी देने लगे कि लोगे जिरूं में बहुत पैड़ा है और जमो के सियासी मसलह है इसका कोई मिलिटरी सिल्उशन दैंगे जब तक आप चीत नी करेंगे जमो किश्मीर में जो लोग है तो अमन काइम कर सकते हैं मगर देरपा अमन के लिए मसले कश्मीर को हल करना बहुत जुरूरी है नाशनल कांफरेंस के उमर अब्दुल्ला भी मेबूबा के सुर में सुर मिलाते दिखे और अब दोनों नेता इस पर समर्थन जुटाने की कोशिशे कर रहे हैं माना जा रहे कि अगले हफते वो सर्वदल्य बैठक बुलाने की तैयारी में हैं तो उधर घाटी में बन रहे हालात पर चर्चा के लिए बीजेपी कोर ग्रूप की भी कल बैठक है देखिए हमारे होम सेकूर्टी ली के लोगों को सेफ्टी सेकूर्टी देने के लिए अगर कहीं हमारे फोज भेजा जाते तो इसमें हमारे तो कोई आपति नहीं होना चाहिए हमें देखना पड़ेगा कि ये सही दिशा में सब कुछ हो रहे हैं ये देखना पड़ेगा और लोकल लोगों को डरना माइसिस हो ये भी देखना चाहिए क्योंकि आम लोगों को अगर डर माइसिस हो तो हमारे प्रसाशन चलने में दिक्कत होते हैं मेरा समझ है लेकिन इसमें आपति के हमानी तरफ से कुछ नहीं है क्योंकि ये लोगान और की सवाल है इसमें अगर ठीक ठाक कोई सरकार सोचे तो हमें कोई आपति रक्षा मामलों के जानकारों ने भी सरकार के फैसले का समर्थन किया है वो भी मानते हैं कि जम्मु कश्मीर के हालाग को देखते हुए ये कदम जरूरी है कि लूगा टूखो फिएधते हैं तो हून सेंट प्रूद इस जरूओर सभी मिष्ट इसवे घ थाट जरूओरि तो प्रूद था जरूद इस बिए प्रूद दूद थास्ट अवाव मिटा प्रूच्य इस ओर धूद इस टूद प्रूद लोड़त थाद आधिर बिए और is that they are ready for talks only when the pressure is built on them. Now the central government has decided to ensure that they wipe out all this militancy and all the overground workers who are there assisting these militants, they will be arrested. And that is why they want to strengthen the security grid. This hundred companies that are going to come in, they are going to be deployed specifically in South Kashmir because South Kashmir, only two districts are left in the entire Kashmir Valley. North, east and west is already free of militancy. And these two districts that are there, they require the cleaning up. And these companies are going to help in that. So there is no question of trying to solve Kashmir problem militarily. These people always see the decisions of the central government with a jaundiced eye. It is high time they should advise Imran Khan, the prime minister of Pakistan, that he should stop the LOC violations, he should stop shelling the civilian population, and he should stop sending in the terrorists into India. And then we can have talks and we can also solve this problem. So our first question of Kashmir, our प्रियांका गांधी को कमान दी जाएगी, क्या इसका विशलेशन हो सकता है, इस पर हम चर्चा करेंगे, हमासा तुमारा पैनल जुट चुका है, हमासा संजीव कौशिक, राजनेतिक विशलेशक, बीजेपी के नेता शिवम्तियागी, हमासा त्यम्सी के नेता नीरज रॉय भी जुट चुके हैं और सीपी आई के अकरम खान, पुलिटिकल डिसकाशन इस पर हम करेंगे, कश्मीर पर भी बात करेंगे, लेकिन फिलाल एक छ करेंगे, कि मैं तो नहीं बनुगा अध्यक्ष, सब कह रहे हैं कि प्रियंका गांधी को आना चाहिए, शची थरूर को भी हमने सुना, उसके अलावा क्याप्टन अमरिंदर, पंजाब के मुखे मंतरी, कॉंग्रेस के वरिशनिता, वो भी यह कह रहे हैं, पार्टी के अंद तुम्हारा पुनर जिवीत करने की कोशिश करें, प्रियंका उस खाने में फिट बैठती है या नहीं बैठती है, यदि इस पर चर्चा करी जाए, तो सशित तरूर ने यह कहा है, तो निश्चित तोर पे प्रियंका में वो सब कुछ है, जो एक आपर्टी की अध्यक्ष के पहले जो वो थे, वो राहुल और आज के राहुल में बहुत जमीन आस्मान का अंतर है, उनमें भी बहुत सारे जो राजनीतिक ब्यक्ति के तौर पे जो कमिया थी, उन्हों ने उसको दुर्स किया है, और लगातार वो अपने पदलाव ला रहे हैं, लेकिन प्रियंका में अलग चीज़ है, मैं के अवल नाक नक स्नैन की बात नहीं करूंगा, प्रियंका के बात करने में, लोगों से कनेक्ट होने में, जिस तरह से वो चुटीले अंदाज में गाओं में जाती हैं, या कनेक्ट होती हैं, उन्होंने अपने मा की एलेक्शन के समय हम को याद है कि सा एक बार एक भासन में उन्होंने पूरे वहां का फिजा बदल दिया था, तो प्रियंका में वो सारे गुन है, लेकिन क्या वो फुल टाइमर राजनीती में आना चाहती है, सबसे बाहते हैं, अब तो आगी है, महा सचिप बन गई है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, लेकिन क्या वो सचमुच में वो कमान प्रियंका गांधी ये कमान लेने को तियार है ये निकिन आप मानते हैं कि वो भरपूर उनके अंदर कूट-कूट कर भरा है नित्रत्व करने का माददा हाँ निश्ची तौर पर इस पर आप क्यों मुस्कुरा रहे थे शिवम्तियागी मैं सब कहना चाता था हाँ प्रियंका गांधी बिलकुल एक दम कॉंग्रेस को उससे बहतर अध्यक्ष कहां मिल सकता है कोई 47 साल की युवा है मेरा खाल योगिया दित्यनाजी 23 43 यह के हैं उनके नाम के आगे कभी आपने युवा शायद सुना नहीं होगा 49 साल के राहुल गांधी आज भी इस देश में युवा है सचिन तेंदूलकर 42 साल में रेटायर्मेंट लेकर घर पर बैढ़ गए अपना पूरा करियर लेकर आज तक युवा बने हुआ है खेरालव एक दूसरी बात है और दूसरा आपने कहा कि उनमें भरपूर है गांधी कोई बनाया जाए का लेकिन बनाया गया उनको क्योंकि पता था कि जो कॉंग्रेस का प्रेजिडेंट अभी होगा इस गुरेभी दे प्राइम इनिस्टर फॉर इंडिया तो गांधी परिवार के लिए उनके अलावा तो कोई ही नहीं कॉंग्रेस में और भी बहुत सारे मुझे लगता है अगर आप यह युवाओं को सच में कुछ देना चाहते हैं तो अपनी पार्टी में से एक युवा चेहरा निकालकर लाइए और उसको आगे बढ़ाईए और फिर कहिए कहां यह कॉंग्रेस पार्टी है कोई भी हो उनका विचार है मुझे लगता है आपक इसके अभी जब उन्होंने स्टिफा दिया तो पूरी जो कॉंग्रेस है लाइन लगा कर रोने के लिए लगी हुई थी कि नहीं मत जाईए अभी प्रयंका जी ने एक कुछ सौ लोगों को इखटा करकर वो सोन भद्र गए तो उसके बाद वो कहते हैं कि नहीं उनमें वो ब जब आपने पढ़ा है तो यह भी आपने पढ़ा होगा कि जब नसीमा नाव परधानमंत्री के बाद उनके बनने के बाद की बात में कर रहा हूं उस वक्त जिस तरह से कॉंग्रेस की स्थिती थी यदि सोनिया के कमान नहीं संभालती तो उसी वक्त कॉंग्रेस बढ़ गया सब्सक्राइब कर देखा है कि प्रियंका गांधी को पार्टी का ध्रक्ष क्यों ना बना दिया जाए इसी पर भैस और यह संजीव आप कुछ कह रहे थे और शेवं पिर आप भी सिर्फ मैं यह कह रहा था कि कोई जरूरी नहीं है कि प्रियंका गांधी की तो निष्ट तो प्रियंका और राहूल में अस्मान कांतर है प्रेंका को यह मोगा देशा Panel में गहतर साबित होगी लेकिन फिलाल मैंने शुरुआती dar में लेकिन आपके पास इसका प्रूफ क्या है, 2009 में जब नए राहुल गांदी आये थे, और सिर्फ हाथ हिला कर पब्लिक को अभिवादन स्विकार करते थे, तो इस पूरे देश ने माना था इस बात को, कि राहुल गांदी is a young lad, इस देश के साथ बहुत अच्छा करने वाले है, he's decisive, he's good, सब ने माना और उस पर mandate दिया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, जैसे ही मीडिया में एक्सपोज हुए, सब को सामने आगे है, सच्चाई क्या है, अभी तक limited parents हैं प्रयांका गांदी की 17 साल मैं सिर्फ यह कह रहा हूँ कि यदि प्रयांका भी बने तो कोई अतराज नहीं है, हमारे लिए तो फाइदा ही है, मैं क्या कहता हूँ, दस साल तक राहुल गांदी से फाइदा हुआ प्रयांका गांदी, बिकिस जाहिर बात है, जब आप एक बार राजनीतिक जीवन में आ एस निजलिंग अपपा, उन्होंने नहरू जी के बारे में कहा था कि एक हजार नहरू भी अगर बन जाएं, तो भी सरदार वल्ला भाई पटेल जैसा काम नहीं कर सकते हैं, पांच सो रियासत को एक जगा मिलाना, बावजूद इस देश के पहले प्रदान मंतरी नहरू बन आप इतहास को देखकर ही तो आगे का फ्यूचर प्रिजम करेंगे ना, जैसा आपके हमने पूर्व में किया है, ऐसा ही आप आप करने वाले हैं, और यह स्टेज मैनेश प्रोग्राम है, प्रेलका गांधी ही राश्चार्देश बनने वाली है, यह चली है, ठीके, ठीके, म और मैं मान भी उनके पास चलती हूँ, मैं चलती हूँ, नीरज रॉय के पास TMC के निता मार सा जुड़े हूए, नीरज रॉय, प्रियांका गांधी, कॉंग्रेस की अध्यक्ष बने पार्टी के अंदर से यह मांग उठ रही है, प्रियांका को काफी सक्रियता से हमने देख अधा ध्यक्ति सदेश्विश अब Богि निता के तौर्ब आपकी रॉय कीया है, ठीक है उनकी पार्टी का अपना मामला है, प्र भी आपकी रॉय किया है मामले मामली को लेकर हë확ं सब्स्क्राइब का। अधथ प्रत्यारोब वास्तविक्ता तो यह है कि कांग्रेस और बीजेपी आज के समय में दोनों एक दूसरे की पूरक हो चुकी है इन लोगों में डील हो चुकी है कि कभी हम बढ़ेंगे तो कभी आप घटो कभी आप बढ़ो तो हम घटे एक कहवत है उत्तर प्रदेश वे के चोर-चोर मुसेरे भाई आपकी भी मजबूरी है क्योंकि आप भी दीदी से आगे नहीं सोच सकते तो कहीं ना कहीं आप एक दूसरे के लिए बैटिंग करेंगे उसने किया ब्लैक मनी ने कर दिया अच्छा तो मतलब आप यह कहना है कि इस देश के वोट को खरीदा जा सकता है वोट बिका हुए अरे भाई आप पाकिस्तान में नहीं रहते हैं आप इंदुस्तान में रहते हैं आप लोग यहां बड़ी बड़ी मुंडियों को खरीद ल जन्ता आप कह रहे हैं कि आपके पस्चिम बंगाल की जन्ता विकी हुई थी आपके पस्चिम बंगाल में हमारी नास पर्फार्मल सक्षा बहते रही है देखिए आपका जो ये घमंड है आनेवाव एलेक्शियों में यही आपको हरायगा और चिंता मत कीजिए जिस तरह से आप हर बार जंता के विवेक को ऐसे ही नकार देते हैं कुछ साल और ऐसे ही नकारते रही है आप भी नकार दिये जाएंगे बिल्कुल साफ हो जाएंगे जमता ने दिखाया है 2019 में दिखाया ना आपकी भारती जमता पार्टी नकारी जा रही है जमता ने दिखाया नकारी जा रही है बताईए ना कहा नकारी जा रही है कहां में कारी जा रही है सरकारी मसीनरी सरकारी मसीनरी का दूरू पयोग किया है आप लोगों ने यह जो आपकी जुमले बाजी है यह जो आपकी जुमले बाजी है यह 2014 के इलेक्शन से पहले से शुरू हुई 2014 में भी जंता ने नहीं माना तो यह जो आपके पास कुछ नया है तो लेकर आईए क्योंकि इस मुद्दे पर नहीं ठीक है और कांग्रेस की अक्रम खान अक्रम प्रियांका गांधी कॉंग्रस के दक्ष बनती है क्या अगर बनती है जी देखिए सीटल जी कांग्रेस का जो दस सालों से हाल चल ला है वहाँ पर युवाँ और जो सीनियर नेटा थे उन हैं वो सोन्या गौधी के पक्ष में और जूनियर नेता जो हैं वो रावल काण्दी के पक्ष में सीधा मामला यह कि जब पार्टी में ही एक दूसरे की सोच अलग होगी तो पार्टी आगे कैसे बढ़ेगी राहुल गांदी ने जो मेनत की दस सालों में जो बयान भाजी की जो भाषन दिये जो मेनत इदर उदर अंदोलन में गए कुछ भी किया मगर उनकी मेनत बेकार चली क्योंकि पार्टी में एक दूसरे में तनाव हमेशा से चलना है और हमेशा चलता रहेगा इसलिए राहुल गांदी ने इस्तीफा दिया है इसलिए राहुल गांदी चाहते है कोई गांदी परिवार अध्यशना बने मतलब इनका यह कहना संजीव कौशिक की कुछ नहीं हो स कि स्थिती हम जो यहां बैटके आकलन कर रहे हैं हकी कांग्रेस अभी समाप्त नहीं हुई है कांग्रेस में दुबारा एक बार कांग्रेस को खड़ा करने की जूरत है और यही कोशिश जा रही है राहुल गांदी ने तमाम तरह से कोशिश की लेकिन पिछले इलेक्शन की बात कर लें या उसे पहले वाले इलेक्शन की बात कर लें लोग यहां यह कह रहे हैं कि परधान मंतरी को बड़े परचंड बहुमत से जदी लोगों ने जन्मत दिया है और उस दुबारा सता में का भी हैं तो मेरा मानना यह है कि जिस तरह से इमानदारी की बात करें दो 2009 क के आस-पास में जब दुबारा कॉंग्रेस सरकार में आई थी उस वक्त देश में कॉंग्रेस के अलावा कोई विकल्ट दिखाई नहीं दे रहा था जो विपक्ष के तौर पे जिसमें देखा जा रहा था आडवानी जी थे वह मजबूती के साथ ख़ले नहीं थे वही इस आई बने बदाला निश्ची तोर पे आज के परिपेक्ष को अब अपने आप में यह देखना होगा कि पहले वाली बात आज के वक्त में नहीं है एक मजबूत ठोस रनीतिकार एक ब्रांडिंग करने वाले लोग यहां बैठे हुए हैं चतुर सुजान लोग बैठे हुए हैं किसी तरह से कहीं कोई कमी नहीं है जो चीज शुरुवाती दौर में कॉंग्रेस के लिए मजबूती थी वो शारी मजबूती अब धीरे धीरे सिफ्ट हो गई है भारतिय जरता पार्टी में कैसे वो दुबारा इ तो उनके पास एक ही तरीका है भारतिय जरता पार्टी ने सदस्यता अभियान चलाया हुआ है सदस्यता ले ले और इदर आ जाए इसी तरह से कॉंग्रेस बदल सकती है क्योंकि यह इसलिए सुजाओ है आप परिवार से आगे बढ़ेंगे नहीं 50 साल के व्यक्ति को युव वही रखेंगे जहां आपके युवा चीफ मिनिस्टर हो सकते थे उनको बनाएंगे नहीं प्रयांका गांधी जबिस पार्टी की महासचिव भी नहीं थी तब भी उनकी इन्वाल्मेंट मध्यपरदेश और राजस्थान के चीफ मिनिस्टर शुन नहीं आप मनते हैं कि वो सदस्था दिलारे कॉंग्रेस को बीजिपी तरस से ताइस लिए क्योंकि वो परिवारवाद से बहार नहीं निकलते आपको परिवारवाद छोड़ना पड़ेगा युवाओं को मौकर देना पड़ेगा नीरज रॉय रियाट करना चारहे थे नीरज रॉय आईए जी आप कुछ रियाट करना चारहे थे जब शिवाम कॉंग्रेस को बीजेपी की सदस्यता की बात कर रहे थे जी शरी आप अभी रियाट करना चाह रहे थे न जब शिवम बात कर रहे थे कॉंग्रेस की कॉंग्रेसी बीजेपी की सदस्यता ले ले यही एक कॉंग्रेस के भार का रास्ता है देखिए शिवम जी आज इतना बेहतरिन सलाग कांग्रेस को दे रहे हैं शिवम जी यह नो भूलें कि 2014 से अब तक की भारती जमता पार्टी देश के विभिन दलों को मिला कर एक ऐसी विचारधारा बन गई है कि वो कभी भी छिन भिन हो सकते हैं तो सिवम जी जिनके घर सीशे के होते हैं दूसरों के गरों पेट नहीं फिकते हैं आज जो संगठित भारती जमता पार्टी आपकी दिख रही हैं सबका साथ सबका भी कास नहीं है देश का बिनास है आप लोगों के कारेकाल में जहां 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 आप लोग सासित हैं कांग्रेस पे ध्यान लगाने की बजाए रोजगार की ब्रदी करिए किसानों को सम्रा से अरा राजिस्काल बनाने की बात करिए आप लोगों आप लोग दूसरों को राय देने की बजाए आप लोग देश के बिकास में अब वक्त है दूसरे सवाल का आज के एक तरफ कॉंग्रस में अटकलों का बाजार गर्म है प्रियांका गांधी को लेकर जिस पर हमने डेबेट की वहीं कुछ ऐसा ही हाल जमो कश्मीर को लेकर भी दिखाई दे रहा है जबसे केंद्र ने कश्मीर में अतिरिक सुरक्षा बलों की तैनाती का एलान किया है सियासत वहां की गर्म है कई तरह की अफ्माहों ने अपनी जगे बना लिये दुरसल गोधी सरकार के कश्मीर में 10,000 अतिरिक बल के तैनाती के फैसले के बाद राज़क को विशेश अधिकार देने वाले आर्टिकल 35 एको हटाने की सुख बुगाहट तेज हो गई है अलकि स स्थानिया नेता है मैबुआ मुफ्ती हैं PDP की आप नाशनल कांफरेंस के उमर अबदुल्ला है वो इसको लेकर बेहत चिंतित हो गए हैं और एक सर्वदली बैटक भी बुला डाली है इसी पर हम बहस करेंगी कश्मीर को लेकर आखर चल क्या रहा है शिवम ते आगी के पा लोकल नेता है वो लगातार ये डर फेला रहे है कि 35 पहुटाने की बात हो रही है यह हो रहा है वो हो रहा है तो उस चीज़ को देखते हुए हम यह सारी चीज़े कर रहे हैं अभी 15 अगस्ताने वाला है अमरनात यात्रा जारी है तो जाहर है उसको देखकर सुरक्षा चाक चोबंद होनी चाहिए उसका ये इंतजाम है लेकिन अगर बात करें दूसरी पार्टी की जो बार बहुत जादा हो हला इस पर कर रहे है और वो कहते हैं कि 35 और 35 और 35 को हटाने के लिए ही भारतिये जनता पार्टी को कश्मीर से इस तरह का मैंड़ेट मिला है मैं बताता हू कैसे 28 लाग का करीब वोटिंग हुआ है जम्मू और कश्मीर में अगर टोटल लगा लें तीन सीटे हमने ली और तीन सीटे नाशनल कॉन्फरेंस ने 2014 में भारतिये जनता पार्टी को करीब 50% वोट मिला था जो 2019 में बढ़कर 60% हो गया भारतिये जनता पार्टी का मैनिफेस्टो कहता है सबसे पहले जम्मू और कश्मीर को लेके के हम 35 और 3070 हटाएंगे इसका मतलब क्या है वहां की जादातर जनता ये चाहती है के वहां से 30 3070 और 35 के हटे और उसकी तरफ भारतिये जनता पार्टी और ये सरकार अग्रसर है जो भी उसमें समाधान बनेगा हम उसे करेंगे बिल्कुल पीछे नहीं है इनामू नभी कश्मीर की जनता चाहती है 35 कश्मीर में अतिरिक सुरक्षा बल भेज दिये तो क्या गलत कर दिया क क्यों इतना हाई तौबा मचा है में अबर अब्दुल्ला क्यों परेशान है खाली उमर अबला मेंबा मुष्टी की बात नहीं है पुरे जमो कश्मीर आवाम की बात है उनका कंसर्ण है कोई नहीं कहता है कि जो आईने हिन की तरह से स्पैशल स्टैटस दिया गया हो उसके स कश्मीर के लोगों को दिया हूए है यह ना सिर्फ जमो कश्मीर के अवाम को यह स्टैटस हाइब कि हमारे कुछ और भी स्टेट से कंट्री में जिनके पास स्टैटस है अब ही जब आपको पता है कि स्टेट में अनार्की है स्टेट में एलिनेशन है ऐसे टाइम इस हो जिससे लोगों की एलिनेशन बढ़ सके ठीक अब अनूब कॉल आप सहमत है नावन अभी से सहमत और समती की बाद इससे में यहां पर नहीं है कियोंकि वन नेशो रर टू कंसूआइश चल रहा है एक ही देश के अंदर दो कंसुछन चल रहे हैं और दो कंसुछन कभी सक्षे ऊपह सकते है लहाज़ा इसके उपर विचार करने की ज़रत है इसमें क्या है क्यैं नहीं यह तिस ए एक्षुली में यह टम्री लगाया गया आपको मिलेगा 36 आटिकल मिलेगा लेकिन कहीं भी नहीं है इसके बाद गोपाल स्वामी एंडर जी को जो है यह दाइत्व दिया गया था जहारा नहरू जी की तरफ से कि इसको किसी तरह से जो है किया जाए जो बाद में अल्टिमेटली उन्होंने इसको बनाया लेकिन उसके साथ में एक क्लॉज लगया दिया था कि दैट इस टेंप्रेरी टेंप्रेरी फॉर टेंडियर्स ऑनली और वो टेंप्रेरी फेस्ट कपका खतम हो चुका कि यह 98 अक्टूबर जहांता मैं को याद था राजा महराजा हरी सिंग्स में थे वहां के महराजा उन्होंने एक निविद्र किया था कि इसको जहां की जनता को कुछ विशेश तोर पर जो है कुछ दिया जाए उसके लिए उन्होंने जो टेंप्रेरी जो आर्टिकल 370 लगा जा था लेहादा एक कंट्री के अंदर नहीं हो सकते हैं एक कंट्री के अंदर दो कॉस्टिकूशन क्यों हो क्यों कैसे हो और दूसरा यह कि टेंप्ररी जो चीज थी उसको पर्मनेंटली क्यों क्यों खेचे जाए यह देश एक छोटा सब रेक आप से जवाब लूँगी छोटे से ब्रेक के बाद लॉट्री हम बात करें कि कश्मीर में जो कुछ चल रहा है इसको लेकर सानी निता क्यों परेशान है इनामुन नभी के पास में चलती हूं फिर मैं आपके पास आओंगी अनुट कॉल इनामुन नभी ब्रेक पर जाने से पहले मेरा सवाल यह था कि एक देश में दो समयदान क्यों क्यो इसको पहले मिलता है यह कोई चीज इसको 25 जो दी गई इंडिपेंडेंस के बाद दी गई लेकिन अगर आप देखें कि इसकी हिस्ती में जाएंगे 1889 में महराजा ने जब डिसाइड कि ऑफिक्श लंगे चेंज की जाए और दो स्पीगिंग पीपल को लाना चाहिए उस व जाए तो जाब रायटो प्रॉपरड़ि जो मुकश्मी के लोगों को देना चाहिए जिसलिए जो यह उनकी एच्टेशन चली फिर यह इस पर कंटिनियू रखते हुए प्रिश लाल किरम ने 1921 में एच्टेशन चलाई और 1927 में महाराजा एग्री कि कि क्श्मी के लोगों क को ही जो मुकिश्मी के लोगों को ही राइट व प्रॉपर्टी दिया जाएगा और अगर आप इसको टेंपरेडरी मानते हैं प्रेजिशल ओर्डर की फो यह हुआ था फिर और भी हमारे पास लाज है जो प्रेजिशल ओर्डर से हुए थे आपने जो मुकिश्मीर में सद्रे प्रेजिशल ओर्डर की बेज बना करें रिवोग करते हैं फिर आपको वजीर अजन की पोस्ट को भी लोटानी पड़ेगी क्योंकि वह भी एक प्रेजिशल ओर्डर के पहत्ती है जानकारी प्ता दूना प्रियासते थी अगर एक यूनियन फ्लैग के नीचे वो नहीं आये होते तो इस देश में 564 जगा आपको वीजा लेके ट्रावल करना पड़ता जब वो 564 राजा यूनिफाय होके एक देश बना तो आपको स्पेशल एक्ट क्यों मिले और दूसरी चीज आपने जिस टेंप्रेरी अरेंजमेंट की बात कही ये टेंप्रेरी अरेंजमेंट सिर में मना कर दिया था बड़ा साफ सुद्र माता हों को कि मैं जाना नहीं चाहता है ता लेकि आप लोगों की जिकर करो कि I believe in future आज क्या हो रहा और कल क्या होने वाला मैं इसकी जान कर जाता हूं बतार कश्मरी पंडिर लेकिन आपको बतादू है कि आपको हिंगुस्तान से मि इंडुस्तान से मिलना विले करना का सूचा यही कह रहा हूं जो आप जो आपने जो कहा उस जमाने में जो काइद आजम थे पाकिस्तान के उनका रिग्रेशन देखते हुए राजा हरी सिंग ने भारत के साथ जाने के लिए कुछ टर्म्स पे अगरी किया था समझा जो की एक टेंपरेरी छे महीने के फेज के लिए एक कॉंस्तिटूट किया गया और जिस आयनगर की आप बात कर रहे हैं जिनों इने लिखा कहने पर नहरू जी के क्योंकि बाबा भीम राव अंबेड करने वो बकतरी 70 लिखने के लिए मना कर दिया वो जो आयनगर थे तो फिर ये क्यों नहीं जाना चाहिए जब इस पूरे देश में कोई राजा नहीं बचे तो आपको स्पेशल प्रोटेक्शन की ज़रूरत नहीं और दूसरी चीज अभी तो सिफ 10,000 टूप्स भेजे हैं अगर और 10,000 भी भेजने पड़े या 20,000 तो ये के इंद्र सरकार पुए पुए जब देश है याप अपने असली हगदा कश्मीर के अंदर कश्मीरी पंडित है वो इस टेक होल्डर है जब तक के पूरी पासीद हमारे साथ भी नहीं होगी वहां के आवां साथ भी नहीं होगी कोई आटिकल छेडा जाए और इसी बच्छाया जाए जाए त पासीद हमारे सारे सवालों का जवाब दे रहें लेकिन यह नहीं बता पा रहे हैं कि जैदी टुक्रिया यहां से भी जा रही है तो क्या सचमुच में कुछ नया डिसीजिन मिलने वाला है इस पर आप उसे टाल जा रहे हैं पंद्रा दस्त का हाला लेकिन पैते से पर अगर डिस आप दो रहे हैं आप एक चरफ बोले सुरक्षा के लिए जा रहे हैं यह मुद्धा बड़ा व्यापक है कश्मीर का मुद्धा इस पर हम भैस करते रहते हैं लगातार आगे भी आने वाले दिनों में करते रहेंगे फि आप सभी का हमाई साथ सवाल भारत का में आज के लिए जुड़ने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद आपकी यानि हमारे व्यूवर्स की आज के हमारे दो सवालों पर राय क्या है हमें जरूर ट्वीट कीजिए आज शीतल राजपूत एन आज जनतांत्र टीवी पर झाल